हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आप सब बहुत अच्छे होंगे तो फ्रेंड्स देखिए मैं लेकर आए हूँ हूँ पालक किचन गार्डन से अपने और आज बनाओंगी बहुत ही लाजवा बहुत ही टेश्टी रेस्पी दोपहर के खाने में तो चलिए सुरू करते है रे तो यह मैंने अपनी फेंगली की हिसाब से लिया है अधी-कटोरी आप अपने फेंगली कीह साब से ले लिजिए अर इसे अच्छे से धुलिए है और आप उसी कटोरी सिनापकिस में दो से ढ़ा ही कटोरी पानी रखेंगे तो फ्रेंड्स यहां पे दाल को हमें बहुत पतल डाल दिया है इसमें एक के में खटाई डाल रही हूं आम की और साथ ही नमक डालूँगी स्वादानुसार और इसमें डालूँगी दो चुटकी हींग और बस कुकर के धकन को लगा कर इसके इसको दो से तीन सीटी आने तक पका लूँगी तो यह तूर दाल है रहर की दाल तो कंप आगे की तयारिया कर लेते हैं तो देखी यह मैं पालक लेकि आई बहुत ही मुलायं इसके पत्ते हैं चोटे चोटे और मैं इसको कट कर ले रही तो मुझे । gi कuri देगे सब्सक्राइब करने और इसको मैंने अच्छे से कट2 डूला को पानी। बड्या पानी हुआ syllable पानी। पालक को मैं इसमें रख दूँगी ताकि इसका सारा पानी जो है वह अच्छे से निकल जाएगा तो चलिए फ्रेट्स मैंने उसे रख दिया और यहां हमारे कुकर में रगातार सीटी भी आ रही है तो हमारी दाल जो है वह अच्छे से पक भी गई है तो बस मैं गया इसकी फ् ठाई बोश कर लेते हैं और पानी घर्म हो जाएगा फिर चावलों को इसमें डाल कर रख देंगे पकने के लिए तो देखें में चावल दुख लिकर आ गई हूं और पानी भी हमारा अच्छे से गर्म हो गया है विल्कुल बईल होने लगाया है तो बस इसमें अग-दो बा तक तक इधर मैं लैसुन प्याज चील कर लेती हूं तो देखिए मैं यहां पर चार से पांच कलियां लैसुन की और एक मीडियम साइज का यह प्याज चील ले रही हूं और इसके बाद मैं इसे इस तरह से लंबाई में पतला-पतला कट करूंगी लैसुन को भी तो यहां मैं एक मीडियम साइज का टमाटर ले लिया है और इसे भी मैं इस तरह से लंबाई में ही कट कर लूँगी तो देखिए मैं यहां पर इसे भी लंबाई में कट कर रही हूं आप जैसे कट करना चाहते हैं कट कर लीजिए और आप पीस के लेना चाहते हैं तो पीस भी सकते है अद्रत और लेसुन और प्याज को टमाटर को ऐसे ही बारिक बारिक कट कर लीजिए तो देखिए हमारे टमाटर प्याज सब कट हो गए अच्छे से और दाल को चेक करते हैं तो देखिए यह हमाई दाल बहुत ही अच्छे से पक गई है तीन से चार सीटी में अच्छे से पक ग्या करेंगे कर से घरम के लिए और दाल करेंगे फृर्य को मैं यह तुरह करें इस HEYम कर केहि tard कि आदेसे चुछान को च हैं जान है यह बारी वरी की मिर्ष दोलौ네 ऑर जो और जो हमने लहसन को बारी बारी कट कर के रखा है उसे भी डाल दूघेज से कला और य मैंने बहुझेis एकेजS का पिर्छा कर रखे रगी स्लाइस से तेल में पीस के बर भूनेदे तो तो देखिए हमारा लास्टन जो है वह अच्छे से हो गया है तो बस मैंने इसमें यह प्याज डाल दी है और इसे मैं इस तरह से कल्ची से हलका सा दबा दूगी तो इसके सारे लच्छे अलग अलग हो जाएंगे और बस इसे हम अच्छे से तेल में फ्राई कर लेंगे और जब यह सारी चीज़े अच्छे से भून जाएंगे इसमें एक अच्छा सा कलर आ जाएगा तो बस हम क्या करेंगे कि जो हमने पालक कट करके रखिए ना इसको इसमें डाल देंगे और इसके बाद इसे हम अच्छे से भूनेंगे तो फ्रेंड्स यह बहुत ही सौफ्ट प अच्छे पालक काईमारी पालक काफी अच्छे से गल गई है तो इसमें टमाटर कट करके जो रखा है मैंने इसे डाल देती हूं और इसे भी साथ एक दो मिनिट के लिए इस तरह से भून लूँगे ताकि हमारे टमाटर भी जो है थोड़े से गल्जाया हैन् się कार्थ हो जाया है तो देखिए मारे टमाटर भी वग्णलके twee जो हमने दाल बना के रखे ना उसको इसमें पलड देंगे और अच्छे से मिक्स करके एक दो मिनट के लिए इसे इसे पकने देंगे धीमी आज पे तो फ्रेंड्स इस तरह से हमारी ये पालक अरहर दाल फ्राई बन जाती है बहुत हिलाजवा बहुत ही टेश्टी लगती है ख देखिए मैं इसे इस परतन में ट्रांसफर कर ले रही हूं और ये देखिए हमारी अरहर पालक दाल फ्राई बनकर बिल्कुल तयार है बहुत ही लाजवा बहुत ही टेश्टी ये दाल बनती है आप चाहते इस पे उपर से थोड़ी सी हरी धनिया की पत्ती भी डाल सकते हैं तो फ्रेंड्स बच्चों को पालक हम इस तरह से दाल में डाल कर खिला सकते हैं उन्हें बहुत ही अच्छा लगेगा तो चलिए दाल हमारी बन गई है तो मैं फटा फट से इधर सबजी बनाने की तैयारी कर लेती हूं तो देखिए यहां पे मैंने यह तीन मीडियम साइज के आलू लिए हैं और इसको मैं तरह से पतले पतले पाल दर समें हैं हैं तो इसे हमेनी प्रेंड्स वतなら्क है यह जिसदो को बहुत ही टेश्टी लगती है तो मैं अपने बच्चों को अकसर लंचبॉक्स बनाके देती हूं क्योंकि आलू जो है वह वह बच्चों को पसंद तो इस तरह से उन्हें बना के दे देती हूं अजिए और देखिए मैंने इदर तेल गरम कर लिया और यह जो प्याज मैने कट कर रखी थी ना इसको डाल दिया और साथ हड़ी मिर्च मैंने इस तरह से तोड़ कर इसमें डाल दी है और बस इसे हल्का सा भूनेंगे और इसके तो देखिए इस तरह से अच्छे से मिक्स करके और हम धग देंगे तो थोड़ी देर में इस तरह से चलाती भी जा रहे थी और यह हमारी अच्छे से बहुत ही जल्दी पक जाती है आलू क्योंकि हमने इसे काफी पतले-पतले पीसे में कट किया है और इसमें ज्यादा मसालों कभी यूज हम नहीं करते हैं इसमें टमाटर भी नहीं डालना है और बहुत ही सिंपल मसालों में बहुत ही टेश्टी यह बन जाती है बस इसमें हम उपर से क्या करेंगे यह चम्मज के लगबग यह भुना हुआ जीरे का पाउडर डाल देंगे इससे बहुत ही अच्छा इ तो आप चाहें तो पनीर को कद्दू कस करके डालूगी क्योंकि बच्चों को पनीर भी बहुत पसंद होती है तो इसमें हम थोड़ी सी पनीर डाल देंगे न ती यह आलू पनीर बुर्जी बन जाएगी हमारी और बहुत ही लाजवा बहुत ही टेश्टी लगती है तो आप में बना रही हूं चुटकी वाली रोटी जो की राजस्थान में ज्यादा खाई जाती है तो देखिए मैंने रोटी बड़ी सी बेल कर थोड़ी सी मोटी सी इस तरह से तवे पे डाल दिया था इसके बाद इसको मैं हलका सा नीचे सो जाएगी तो पलट दूंगी और इसके मैं इसमें चिम्टे से इस तरह से डिजाइन बना दे रहे हैं तो फ्रेंड्स इसे चिम्टी वाली रोटी बोलते हैं क्योंकि जैसे पहले बच्पन में हम लोग खेलते थे ना दूसरे को चिम्टी काटते थे वैसे ही इस रोटी में हमें चिम्टी काट के बनानी होती है तो इसमें बहुत चिंटिया बन जाती हैं चिंटिए और इसे सिक यह तो में सबस्क्सी्यट क करेंग इसे ही बनाने में जादा टेश्टी लगती है लेकिन इसको हम गैस पर बना रहे हैं तो इसे हम इस तरह से खड़ा करके लेफ्ट राइट दाइब आए उपर नीचे हर साइड से अच्छे से में इसे सेंक लेना है रोटी को और देखिए हमारी कितनी अच्छी यह रोटी बनकर बिल्कुल तयार है चिम्टी वाली रोटी राजस्थान में ज्यादा खाई जाती है तो बस फ्रेंड्स यह रोटी भी हमारी बन गई तो चलिए फट अफट से थाली लगाते हैं अब देर क बनती है और साथ में यह अलू पनीर भुजी इसको भी मैंने इसमें रख दिया है और इसके साथ में रख रही हूं यह हमारी रोटी चिम्की वाली तो मैं इसमें क्या करूंगी इस तरह से हरी धनिया की चटनी लगाओंगी क्योंकि फ्रेंड्स यह रोटी जो है ना हमारी तो लीची फ्रेंड्स हमारी यह दो पहर की ठाली बनकर बिल्कुल रेडी है बहुत ही एल्दी यह हमारा भोजन बना हुआ है तो फ्रेंड्स आज का यह हमारा रैस्पी वीडियो आपको कैसा लगा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजेगा और चैनल पे नूँ हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि हमारी रेस्पी से जुड़ी हुई नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे तो चलिए फ्रेंड्स मेरी दो पहर की थाली तो लग गई ह है आप लोग भी कीजिए लंच और मैं भी ले चलती हूं सबको देती हूं मिलते हैं नेक्ट वीडियो में बब